नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सनमार्थ जीवन में उलजने बहुत है लेकिन उनसे बाहर निकलने के लिए प्रकिरती ने हमें बहुत कुछ दिया है जीवन में हमारे बहुत सारी चीजें हमसे जुरते है बिछड़ते हैं अब आज हम सजीव और निर्जीव दूनुही तरह की चीजें होती हैं जिनके बारे में आपको बतलाने वाले हैं देखिए बहुत बार क्या होता है आप कुरसी टेबल भी खरिदकर लाते हैं तो कोई अच्छा दिन देखकर आप सौपिंग करते हैं तो आज हम पेड़ पौधे की बात करेंगे जो बिलकुल सजीब है और पेड़ पौधे हमारे भागे को प्रभावित भी करते हैं जैसा कि आपने सुना होगा बहुत बार महंगे रतन अंगुठियां लोग नहीं पहन पात बहुत ही सिंपल है आपको अपने घर में मिल जाएगा और इसका प्रियोग आपको जीवन में खूब तरक्की भी दिलाएगा अध्रत हैं दोस्तों हम बात करें अध्रत की लेकिन उसके पहले कि हम आपको प्रियोग बताएं एक बात आपके लिए जानना आतिया बस्यक है तोटका है ना तोटका का मतलब होता है तोक नहीं लगना यानि जब भी आप यह प्रक्रिया करें करें तब आप चुप रहें किसी से बात-चीत उस समयं नहीं करें और क्योंकि टोटकां में अगर लग गया तो काम पूरा नहीं होगा आपने घर के में ही बड़े बड़े से कहते हैं वो सुना होगा कोई काम कर रहे हैं तो सुना ओब इसका मतलब मालक्षमी का सुरूफ ऐसा मानदा है जिस घर में अद्रक होता है उस घर में घर की कमी नहीं होती और अगर आपके घर में अद्रक है और उससे पेड़ निकल आए तो बड़े ही भागवान है आप क्योंकि अद्रक से पेड निकलना भी आपके जीवन में तरक्की की सुचनाई लेकर आता है तो एक छोटा सा प्रियोग बताएंगे अद्रक को आप वैसे तो ये प्रियोग आप किसी भी दिन कर सकते हैं परसनीवार का दिन चुलने मंगलवार का दिन चुलने तो जादा अच्छा है अद्रक ले ले अद्रक का आप स्लाइस काटें किधर से काटेंगे जिधर से अद्रक में अंकूर निकला है जिससे पेड निकलता है उधर से ही काटें अंकूर को रहने दे, थोड़ा सा छोड़ कर आप काटिए, अब अंकूर वाले हिस्से में किसी भी चीज की नुकिली चीज की मदद से आप कमल का पुस्प या फिर स्टार बना दे, अपनी मन की इक्छा बोले, सारा जादू यहीं छिपा है, यह जो आपने अंकूर वाला हिस अद्रक के टुकडे में जो हमने कहा अंकूर वाला हिस्सा, यानि जो मू होता है, जिसे की पेड उखता है, वो वाला हिस्सा उपर रखिएगा, और नियमित रूप से हलका सा पानी डाले, ज्यादा मड डालेगा नहीं तो गल जाएगा, और फिर जैसे ही इससे पेड निकल करने वाला पेड़ है, जीवन में सिर्फ खुसियां ही लाता है, और जहां भी जिस घर में भी अद्रक नियमित रूप से खाया जाता है, उसको रखा जाता है, उस घर में बरकत होती रहती है, और उस घर में परेसानी नहीं आती, वैसे जो अद्रक का पॉडर सुखावा औ और जिसको हम सौठ कहते हैं, अगर अद्रक का पॉडर भी एक कागज की पुडिया में आप छिपा कर रखते हैं, तो ये भी मनोकामनाओ को पुर्ण करने बाला होता है, बस एक बात हमेसा ही याद रखेगा, कि अद्रक आपके घर में है, तो जैसे पैर ना लगे, ऐसे अंगल परतीक चिन बनाना है, जैसे कि ओम, स्वस्तिक का निसाम, कमल का पुस्प और अंकुर वाला हिस्सा उपर रखें और मिट्टे में दबा दें, धन्यवाद फिर मिलेंगे